So hello guys, once again welcome back. So friends, today we will make knock knock twin tag funniest book. So let's start. So friends देखिए, सबसे पहले आपको चार्ट पेपर लेना है एंड उसको कुछ इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है। तो देखिए मैंने इसमें बहुत सारे पेजेस यानी कि 2 2 2 4 6 मैंने टोटल पेजेस इसमें ली हूँ, यानी कि 12 हो गया। तो चलिए अब इसको बाइंड करते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं बाइंडिंग के लिए कुछ भी थ्रेड ये सब कुछ यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं सिंपल पेपर की कटआउट ले रही हूँ। जैसे हमने क्विट बुक को बाइंड किया था उसी तरीके से मैं ये बुक को भी बाइंड करूँगी। तो देखिए कुछ इस तरीके से बस आपको पेपर के स्ट्रिप्स लेना है, उसको डबल साइड फोल्ड करना है एंड जस्ट फेविकॉल से उसे स्टिक करना है एंड अपर साइड फिर आपको फेविकॉल लगाना है एंड दूसरी शीट को स्टिक कर देना है। तो इस तरीके से आपकी जो बुक रहेगी वो बाइंड भी हो जाएगी एंड बहुत ईजीली खुल जाएगी। आपको कुछ भी ऐसे फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ईजीली ओपन होगी, बहुत इजीली क्लोज हो जाएगी। तो इस तरीके से आप बाइंड कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, बाइंड करने के बाद हम उसमें बहुत फ़नी फ़नी Jokes लिखेंगे एंड हमारी क्रिएटिव सी फ़नी बुक रेडी होगी। तो चलिए सबसे पहले बाइंड कर लेते हैं। एंड फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूनिक है एंड आपने शायद इस तरीके की वीडियो पहले नहीं देखा होगा। एंड अगर आप इस तरीके की बुक परचेज़ करने चाहते हो तो आपको थोड़ा कॉस्टली पड़ता है। सो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बहुत ही इजी मेथड बताऊंगी जिस तरीके से आप अपनी बुक बना सकते हो। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर से लाइक करना। सो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, बहुत आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि वीडियोस रेगुलर क्यों नहीं आ रही है, because इस वीक मैंने शायद सिर्फ 3 वीडियो अपलोड की हूँ। तो मैं आपको बता दूँ तो मैं वेकेशन पे हूँ और मैं अपने स्टूडियो पे, यानी मैं अपने होम प्लेस पर नहीं हूँ। सो फ्रेंड्स, मैं बाहर हूँ, फिर भी मैंने 3 वीडियोज़ कहीं ना कहीं से मैनेज की और आप लोगों के लिए 3 वीडियो इस वीक अपलोड कर दी हूँ। सो फ्रेंड्स, मेरी 3 तारीख को मेरी फ़्लाइट है एंड मैं मुंबई पहुँच जाऊँगी, तो ज़रूर से उसके बाद वीडियो एकदम रेगुलर आने लगेगी। तो फ्रेंड्स, मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि आपको नेक्स्ट क्या देखना है, कुछ क्रिएटिव सा एंड कुछ बड़ा देखना है आपको, जैसे कि हमने अपना स्टिकर बुक ये सब बनाए थे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपनी फनीएस्ट बुक का जो पोस्टर पेज होता है यानी कि जो फ्रंट डिस्प्ले पेज होता है वो कुछ इस तरीके से बनाई हूँ। आप भी इसी तरीके से बना सकते हो। तो ये है knock knock twin tag funniest joke book ever. So friends, बहुत ही अच्छे अच्छे Funny Jokes होंगे इसमें। तो चलिए मैं अपनी स्टिकर बुक की हेल्प से इसे डेकोरेट कर लेती हूँ। और ये है मेरी 1000 स्टिकर बुक। अगर आपने इसकी वीडियो नहीं देखा होगा तो लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हो। तो चलिए मैं डिस्प्ले पेज को इस पर स्टिक कर देती हूँ। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं लिख रही हूँ स्टूडेंट एंथम, जो कि बहुत फ़नी होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ पर स्टूडेंट एंथम। तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से है। हम होंगे ऑल पास, हम होंगे ऑल पास।
जो हम लोग गाते थे ना, हम होंगे कामयाब, उसी तरीके से है। तो हम होंगे ऑल पास, हम होंगे ऑल पास एक दिन, हो हो हो, सोते हैं बिंदास, लिखते हैं बकवास, करते हैं टाइम पास, फिर भी है विश्वास, मार्क्स मिलेंगे झक्कास एक दिन, हम होंगे ऑल पास एक दिन। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये कॉमेडी सा स्टूडेंट्स एंथम? सो स्टूडेंट्स, मुझे नीचे कमेंट करके बताना। एंड अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करना एंड अपने क्लासमेट्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करना। तो चलिए लिखते हैं नेक्स्ट। ये है मैथ्स टीचर। मैथ्स टीचर ने पूछा what is line? So a genius student answered, a line is a dot going for a walk. So कैसा लगा ये कॉमेडी सा जोक? इसमें थोड़ा सा लॉजिक है। तो चलिए लिखते हैं नेक्स्ट। ये है question, what is the longest word in the English language? तो क्या होगा आंसर? रहेगा smiles. Smiles because there is a mile between its first and last letter. So कैसा लगा ये वाला? थोड़ा सा लॉजिक था एंड मज़ेदार था, तो ज़रूर से अपने फ्रेंड्स के साथ ट्राई करना। Why do we write etcetera at the end in the exam? So किसी ने रिप्लाई किया, because it means end of the thinking capacity. एकदम एग्ज़ाम जब पेपर लिख के होता है एकदम ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाते हैं, फिर कुछ समझ में नहीं आता। तो किसके साथ ऐसा होता था मुझे बताना। नेक्स्ट है टीचर संता से, एक्सप्लेन दही इन इंग्लिश, दही curd. So Santa replied, milk sleeping in the night and सवेरे सवेरे टाइट। <laughs> तो ये वाला कैसा लगा? बहुत अच्छा था, मेरा फेवरेट था ऑल टाइम। तो नेक्स्ट रहेगा teacher, why are you late Joseph? So Joseph answered, teacher, because of a sign down the road. So teacher asked, why does a sign have to do with your being late? So see what Joseph replied. Joseph said, the sign said school ahead, go slow. तो सी जोसेफ कितना ज़्यादा क्लेवर था। तो चलिए देखते हैं next. So next is a question by a student. Student asked, if a single teacher can't teach us all the subject, then how could you expect a single student to learn all the subjects? So कितना क्लेवर था ये स्टूडेंट, है ना, लॉजिक है इसके पीछे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है टीचर टू स्टूडेंट। ये है टीचर टू स्टूडेंट, वो था student to teacher. Can you define who is lecturer? Teacher ने स्टूडेंट से पूछा। Student replied, A lecturer is a person who has a very bad habit. तो क्या bad habit? Bad habit of speaking when someone is sleeping. So कौन कौन सा होता था लेक्चर में, किस किस की आदत थी? मुझे तो अक्सर कर नींद लग जाती थी लेक्चर में। आप किस किस को लगती थी मुझे नीचे कमेंट करके बताना। सो नेक्स्ट है Molly, mummy please ask for a new teacher for me. Mother, why darling? Molly, my teacher can never make her mind. What? The day before yesterday she said 5 and 4 makes 9. Yesterday she said 2 and 7 makes 9. And today she said that it's 3 and 6 that makes 9. <laughs> Molly का क्यूट रिप्लाई कैसा लगा आपको? मोली बहुत कंफ्यूजन में है, सो ये भी बहुत फनी एंड बहुत अच्छा है, तो अपने फ्रेंड्स के साथ ट्राई करना। तो नेक्स्ट है teacher, Sunny, if you had $5 and you asked your mother for another 5, how many dollar will you have? So Sunny replied, $5, sir. Teacher, you don't know your arithmetic? Sunny, but sir, you don't know my mother. <laughs> So बहुत ही फनी था एंड अमेजिंग था। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है little Johnny, teacher, can I go to the bathroom? Teacher, little Johnny, may I go to the bathroom? Little Johnny replied, but I ask first. <laughs> So ये था हमारा फ़नी जोक में जितने भी मैंने इसमें ऐड किए हूँ। तो चलिए देख लेते हैं एंड अब डेकोरेट करते हैं अपनी फ़नी बुक को। तो यहाँ पर मैं यूज़ करी हूँ बिग साइज स्टिकर्स एंड उसे मैं स्केच पेन से डेकोरेट कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर फैबर कैस्टल की स्केच पेन यूज़ कर रही हूँ, कनेक्टर पेन सॉरी। सो अगर आपको ये ख़रीदना होगा तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हूँ, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आप में से बहुत लोग पूछते हो मैं कौन से सप्लाईज़ यूज़ करती हूँ, तो मैं ज़्यादातर अमेज़ोन से परचेज़ करती हूँ। तो मैंने सारे ही लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी हूँ, आप वो लिंक पर क्लिक करके जाके जो भी सप्लाईज़ है, कलर पेपर हो गया, स्टिकर्स हो गए, ये स्टिकर्स तो खैर होममेड है, उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, एंड कनेक्टर पेन जो भी मैं यूज़ करती हूँ मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हूँ, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हो। तो देखिए मैं यहाँ पर लेफ़्ट साइड पे बिग साइज़ स्टिकर स्टिक कर रही हूँ एंड उसे डेकोरेट कर रही हूँ। तो ये बिग साइज़ स्टिकर्स की भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हूँ, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ कि कैसे आप बिग साइज़ स्टिकर्स बना पाओगे। एंड फ्रेंड्स, मैं अपनी स्टिकर बुक की हेल्प से भी इसे डेकोरेट कर रही हूँ। तो देखिए जहाँ जहाँ जोक्स हैं मैं वहाँ पर इमोजी स्टिकर स्टिक कर रही हूँ, तो बहुत सूट कर रहा है। तो अगर आपने भी स्टिकर बुक बनाया होगा तो अपनी इमोजी स्टिकर्स आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो देखिए कुछ इस तरीके से हम अपनी स्टिकर बुक को हम अपने जोक बुक को डेकोरेट कर रहे हैं।
तो देखिए हमारी क्रिएटिव सी बुक रेडी हो रही है एंड ये बहुत ही अच्छी लग रही है, जैसे आप रेडीमेड परचेस करते हो कुछ उस तरीके से। एंड रेडीमेड में आपको वो मज़ा नहीं आएगा जो आप अपनी हैंडमेड बुक बना के फिर उसे इंजॉय कर पाओगे। तो आपको एक अलग ही फीलिंग आएगी एंड आप सबको शो कर सकते हो कि देखो ये मैंने कितनी अच्छी हैंडमेड बुक बनाई है। तो DIY की बात ही अलग होती है। वैसे तो हम परचेस कर ही सकते हैं, ये बुक इतनी भी ज़्यादा कॉस्टली नहीं आती, लेकिन जो बनाने में मज़ा है ना फ्रेंड्स, वो बहुत बहुत अच्छी फीलिंग देता है आपको एंड आपका माइंड बहुत शार्प एंड क्रिएटिव होता है। तो इस तरीके की वीडियो ज़रूर से ट्राई किया करो एंड ये वीडियो भी ज़रूर से ट्राई करना, ये DIY। And अगर आपने ट्राई किया है तो मुझे इंस्टाग्राम पे आप DM कर सकते हो एंड अपने फ़ोटोज़ सेंड कर सकते हो। मैं सबके फ़ोटोज़ देखती हूँ, हाँ रिप्लाई नहीं कर पाती, बहुत ज़्यादा DMs होते हैं। सो फ्रेंड्स जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं एक ना एक जो भी रिप्लाई रहेगा मैं देती जाऊँगी। सो फ्रेंड्स आप सेंड कर देना अगर आपने ये ट्राई किया है तो, एंड ज़रूर से ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। एंड अपने क्लासमेट्स को एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ को ज़रूर से शेयर करना ये वीडियो। तो देखिए मैंने कुछ इस तरीके से स्टिकर्स की मदद से ये पूरी जो जोक बुक थी उसे डेकोरेट कर दी तो और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने लगी। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट आपको क्या क्रिएटिव वीडियो देखना है मुझे नीचे कमेंट करके बताना। एंड हाँ मैं आपको बता दूँ एक दो दिन के बाद बहुत ही अमेजिंग एंड ग्रैंड वीडियो आने वाली है, तो उसके लिए तैयार हो जाओ फ्रेंड्स। एंड इस तरीके की ग्रैंड वीडियो आती रहेगी चैनल पर, तो अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली में जुड़ जाओ। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया मैं 3 तारीख को मुंबई पहुंच जाऊंगी, तो फिर मैं एकदम रेगुलर वीडियो अपने डालना शुरू कर दूंगी। तो एकदम अच्छे से वीडियोस एंड बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली है। सो फ्रेंड्स तब प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दो एंड 5 लाख तक हमारी फैमिली को बचा दो। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर लास्ट पेज मैंने इस तरीके से डेकोरेट की हूँ एंड ये वीडियो, ये जो बुक है वो बहुत ही ज़्यादा देखिए कितनी क्रिएटिव लग रही है, आपको पढ़ने में भी बहुत मज़ा आएगा। एंड कोई भी आएगा आप उसे बता भी सकते होगे कि बुक आपने बनाया है। सो फ्रेंड्स ज़रूर से ट्राई करना एंड कैसी लगी वीडियो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना। एंड फ्रेंड्स इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करना प्लीज़, मेरे हार्डवर्क के लिए एक लाइक ज़रूर से कर देना। सो फ्रेंड्स चलिए take care, keep supporting, keep loving, good bye.